पहले और दूसरे पार्ट में हमने देखा हम तीनों फुटबॉल खेल रहे होते हैं, तभी वहाँ ग्राउंड में एक आदमी एक लाश लेके जा रहा होता है। हम उससे पूछते हैं लेकिन वो हमसे कुछ नहीं बताता है। हम फिर से फुटबॉल खेलने लगते हैं। हमारी फुटबॉल ग्राउंड के बाहर चली जाती है। मैं उसे उठाने के लिए ग्राउंड के बाहर जाता हूँ और वहाँ पे एक मुझे छोटी बॉल दिखती है। मैं जैसे ही उस छोटी बॉल को उठाता हूँ, हम तीनों वहाँ से गायब होकर स्कूल में पहुँच जाते हैं और वहाँ पे हमें एक चुड़ैल मिलती है जो हमें बहुत डराती है और हमसे गेम्स खिलवाती है और बोलती है अगर तुम गेम्स नहीं खेलोगे तो मैं तुम तीनों को मार दूंगी। हमें मजबूरी में गेम्स खेलने पड़ते हैं। हम सारे गेम्स जीत जाते हैं, लेकिन एंड में जब उसकी मटकी की बारी आती है तो उसकी मटकी हमसे फूट जाती है, वो भी गलती से, और फिर वो हमें मारने के लिए दौड़ती है। हम भागते भागते स्कूल से बाहर आते हैं और वो भी हमारे पीछे पीछे आती है। फिर वहाँ पे एक आदमी आता है जो चुड़ैल को गोली मार देता है और वो बताता है कि वो एक चुड़ैल नहीं एक जादूगरनी थी। हम तीनों ये सुन के खुश हो जाते हैं और चुपचाप घर आ जाते हैं। अब आगे क्या हुआ आपको इस पार्ट में पता चलेगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना।
भाई मटका यहीं फूटा था ना?
हाँ, लेकिन मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही।
क्या?
अगर वो चुड़ैल नहीं थी तो उस मटकी में आत्मा किसकी थी?
यार मुझे तो कुछ गड़बड़ लग रही है।
अगर उस मटकी में सच में आत्मा थी तो वो तो इसी स्कूल में भटक रही होगी ना।
हाँ, ऐसा हो सकता है। चलो क्लास में चलते हैं। मुझे लगता है हमारे पीछे से कोई निकला है।
तो तुम मुड़ के देखना।
एक काम करते हैं, तीनों एक साथ मुड़ के देखते हैं।
हाँ हाँ, एक साथ देखते हैं।
पीछे तो कोई है ही नहीं।
Hi guys,
अबे पागल, ऐसे कौन आया बोलता है?
मैं ऐसी ही हाय बोलती हूँ।
हाँ हाँ ठीक है, तू ऐसी हाय बोलती रह।
चलो हम तीनों क्लास में चलते हैं।
हाँ चलो।
भाई तू क्या सोच रहा है?
भाई मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
देखो जो हुआ उसको भूल जाते हैं। मुझे तो वैसे भी रात को बुरे बुरे सपने आते हैं।
मुझे भी, और सपने में किसी का हाथ और वो मटका दिखता है।
भाई सेम टू सेम मुझे भी यही सपना आता है।
क्यों ना हम उस टूटे हुए मटके को चल के ढूंढे।
अरे नहीं नहीं, तू पागल है क्या? पहले तू बॉल ढूंढने गया था, हम लोग इस चक्कर में फंस गए थे, और अब तू मटका ढूंढने जाएगा तो पता नहीं किस चक्कर में फंस जाएंगे हम।
हाँ ये सही बोल रही है, तू चुपचाप से यहीं बैठा रह।
हाय गगन, कैसे हो? अरे गगन, तुम डर क्यों रहे हो? मैं हूं ना।
<laughs> बस बहुत हुआ।
अरे हंसने देना, इतना तो मजा आ रहा है।
अच्छा जरा इधर गौर से तो देख।
वर्षा, तूने अपना मेकअप धो लिया क्या? एकदम चुड़ैल लग रही है तू। भागो यहाँ से, इसके अंदर तो सच में चुड़ैल आ गई, भागो।
कहीं भी जाओगे मुझे ही पाओगे। तुम्हारी भलाई इसी में ही है, नीचे बैठ जाओ वरना मारे जाओगे। बैठो। अब जब तक मैं ना आऊं कोई यहाँ से हिलेगा नहीं, क्योंकि जो हिला वो पिला।
भाई ये वर्षा भूतनी में भी कितनी क्यूट लग रही है ना।
अबे चुप कर यार, मुझे लगता है इसके अंदर वो मटके वाली आत्मा आ गई है।
अबे पागल है क्या? उसका साइज देख और उस मटके का साइज देख, कहीं से मैच हो रहा है क्या?
ये मटके वाली कुल्फी तो सुनी है मैंने, पर ये मटके वाली चुड़ैल क्या होती है?
अरे होता है कुछ, तू चुप रहा है, तुझे नहीं पता कुछ।
ओए इधर आ,
मुझे बुला रही हो क्या?
तू ही है ना वो जिसने मुझे चुड़ैल कहा था?
सॉरी दीदी, वो गलती हो गई मुझसे, वो मेरे मुंह से निकल गई थी।
बेटा अब तो तेरे मुंह से वही बातें निकलेगी जो मैं चाहूंगी।
गगन भाई, मुझे लगता है ये भूतनी हमारे साथ के बी सी खेलने वाली है।
ये भूत और चुड़ैल को और कोई काम नहीं होता है क्या? एक पहले आई थी, उसने भी हमारे साथ गेम खेला था, अब इससे भी गेम खेलना है। पता नहीं हम बच पाएंगे या नहीं।
लेकिन मुझे तो के बी सी बहुत पसंद है।
कोई इसके मुंह पे थप्पड़ मारो।
ओए सुनो बे चमकादड़ो, ये टाइम कौन सा चल रहा है?
अभी तो दिन है एकदम सनी सनी सा।
उल्लू के पट्टे, दिन है मुझे भी दिख रहा है।
<laughs> अरे चुड़ैल अंधी है क्या? देखो देखो, मेरी गलती की सजा इसे दे रही है। <laughs> नहीं नहीं, मैं समझ गया, आप उसे मार के ये बताना चाहते हो कि ऐसे मैं भी मार खा सकता हूँ।
<laughs> तू तो समझदार निकला बे, लेकिन तुझे भी एक झटका देना तो बनता है।
अरे नहीं नहीं, मैं एक काम करता हूँ ना, यहीं पे हाथ ऊपर करके खड़ा हो जाता हूँ। अच्छा ठीक है ठीक है, मैं ना मुर्गा बन जाता हूँ, ये ठीक है? <laughs>
कॉमेडी करता है तू? चल तुझे थोड़ा सा थ्रिल दिखाती हूँ।
नहीं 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 नहीं, मैं तो जिंदा हूँ, वो भी वन पीस में।
हाँ हाँ तू जिंदा है, लेकिन ज्यादा देर तक नहीं रहेगा अगर तूने मेरी बात नहीं मानी तो।
नहीं नहीं, आप जो बोलोगी वो हम करेंगे, है कि नहीं भाई? हो बोलो ना। हाँ हाँ।
हम मुझे ये बताओ, मुझे मटके से आजाद किया किसने?
जल्दी बताओ। देखो, जिसने भी मुझे आजाद किया है मैं उसे जाने दूंगी।
मैंने किया है, मैंने।
नहीं नहीं, मैंने किया, मैंने मैंने
नहीं, मैंने किया था।
मैंने मैंने
अब मैंने किया है,
मैंने किया, मैंने।
मैंने किया था।
अबे चुप, इस चुड़ैल ने। मेरा मतलब ये खूबसूरत चुड़ैल जन्माष्टमी वाले मटके की बात नहीं कर रही है जो सब बोले जा रहे हो मैंने फोड़ा मैंने फोड़ा है।
हाँ, ये उस मटके की बात कर रहे हैं जिससे ये आजाद हुई है।
लगता है उस मटके के बारे में तुम दोनों को बहुत कुछ पता है।
हाँ हाँ हाँ, मैंने अपने इन्हीं दोनों हाथों से वो मटका फोड़ा था।
अबे भाई, मेरा भी तो नाम ले, मैंने भी तो फोड़ा था।
हाँ हाँ, इसकी भी दो चार उंगलियां लगी थी, लेकिन मेरे पूरे दोनों हाथ लगे थे उसमें। भाई लगता है हम दोनों बच जाएंगे।
हाँ भाई, अगर हम बच गए ना, मैं इस चुड़ैल वाले स्कूल में कभी भी नहीं आऊंगा।
हाँ भाई, अब हम घर जाएंगे। यस।
अगर ऐसी बात है तो मुझे भी मटके के बारे में बहुत कुछ पता है।
फिर फिर तो मुझे भी बहुत कुछ पता है।
अब मुझे लगता है गेम खेलना ही पड़ेगा। चलो फिर गेम को शुरू करते हैं।
ये तो घर नहीं है।
हाँ हाँ, ये तो मुझे भी दिख रहा है, लेकिन ये बता तेरे को मटके के बारे में कैसे पता?
अरे वो गली में आता है ना रोज, मटका कुल्फी वाला।
चुड़ैल जी, आप तो हमें घर भेजने वाली थी ना, फिर हम यहाँ कैसे आ गए?
इतनी आसानी से अगर घर चले जाओगे तो मुझे भूल नहीं जाओगे।
अरे नहीं नहीं, हम आपको कैसे भूल सकते हैं?
बोल तो आप बिल्कुल सही रही हो। मेरे को तो आज क्लास में क्या काम हुआ है वो भी याद नहीं है। आप तो अभी एक घंटे पहले ही आई हो, आपको कैसे भला याद रखूंगा?
गगन भाई, मुझे तो लगता है इस Gaurav के बच्चे को ना अपनी जान प्यारी नहीं है।
हाँ तो सही कह रहा है, तू पागल है क्या? साले तेरी वजह से सब कुछ हुआ है।
इसको मारो, इसको मारो, इसको मारो।
सब सब इसकी वजह से हुआ है।
अरे बस करो। <laughs> बताऊंगी। <laughs> पहले मुझे ये बताओ, मरने की सबसे अच्छी जगह कौन सी है इस स्कूल में?
आपको फिर से आत्महत्या करनी है क्या?
<laughs> अच्छा मजाक है। वैसे मुझे ये बताओ, तुम लोगों की स्कूल में फेवरेट जगह कौन सी है?
बाथरूम, वहां पे सारे लड़के जाके पेचे लड़ाते हैं।
छी!
मुझे तो मेरा घर प्यारा लगता है। यहाँ तो पापा ने एडवांस फीस भर दी स्कूल में, इसलिए रोज रोज आना पड़ता है।
और मुझे तो स्कूल की छत प्यारी लगती है क्योंकि वहाँ कोई नहीं आता।
हो चलो फिर वहीं चलते हैं।
चुड़ैल जी, आपने हमें आजाद करने के लिए बोला था ना, ये हमें हमारे हाथ पैर क्यों क्यों तोड़ रही हो?
हाँ भाई, मेरी तो कमर टूट रही है।
क्योंकि तुम लोगों ने वो मटका ही नहीं तोड़ा, मेरी पिछले दस साल की तपस्या तोड़ी है।
कैसी तपस्या?
आजाद होने की तपस्या। अगर कुछ साल और तपस्या करती तो मैं उस मटके से आजाद हो जाती, मगर तुम लोगों ने मेरे सपनों पे पानी फेर दिया।
लेकिन हमने तो आपको फायदा ही कराया ना, आपके तीन चार साल तो बच ही गए होंगे ना। हमने आपको मटकी फोड़ के आजाद कर दिया उससे पहले ही।
नादान बच्चे, तूने वो मटका फोड़कर सिर्फ मुझे मटके से आजाद करवाया है, इस दुनिया से मोक्ष नहीं दिलवाया। अगर मैं कुछ साल और तपस्या कर लेती तो मैं दुनिया से आजाद हो जाती।
गगन भाई, खाया पिया कुछ नहीं, मटका फोड़ा बाहर आना वाली बात हो गई ये तो।
बाहर आना नहीं, ये तो मेरे लिए बहाना हो गया। जो आजादी मुझे सालों की तपस्या करने के बाद मिलती, अब वो आजादी मुझे तुम चारों की बलि दे के मिलेगी।
क्या? हे गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना,
और अगर आपको पार्ट वन अच्छा लगे तो जल्दी से कमेंट करके बताओ आपको पार्ट टू चाहिए या नहीं।
और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।
और वीडियो को फटाफट लाइक कर दो अगर नहीं किया है तो। और बहुत जल्द मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, take care, love you all.